इस वीडियो में डिस्कस करते हैं 75 से लेके 150 तक के प्रश्नों का। इसका फर्स्ट पार्ट जो था वो चैनल पे अपलोड कर दिया गया है, उसमें एक से लेके 75 तक के प्रश्नों का डिस्कशन किया गया है। तो लेते हैं 76 से क्वेश्चन। 76 कह रहा है कि ग्रह सूर्य के चारों ओर घूमते हैं, इसका क्या कारण है? आपको 5 से 6 सेकेंड का टाइम दिया जाएगा, उसके बीच में अपना आंसर आप सोच के रखें और लास्ट में आप मिला लेना कि कितना नंबर आपको आ रहा है। तो क्वेश्चन कह रहा है कि ग्रह सूर्य के चारों ओर घूमते हैं, इसका क्या कारण है? तो ये विद्युत चुंबकीय बल के वजह से घूमता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 77 पे आ जाए। अंग्रेजों ने उन्नीस सोलह सौ बीस में बिहार में सर्वप्रथम कहाँ अपना व्यापारिक केंद्र स्थापित करने का प्रयास किया था? अगर आवाज़ में प्रॉब्लम है तो क्वेश्चन आप खुद से पढ़ के उत्तर दे सकते हैं। कभी-कभी होता है कि आवाज़ में प्रॉब्लम हो जाता है। तो 77 का सही उत्तर है आलमगंज पटना में। चलिए क्वेश्चन नंबर 78 पे आ जाए। क्वेश्चन नंबर 78 करा कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाश ऊर्जा रूपांतरित होती है। प्रकाश ऊर्जा रूपांतरित होती है ये रासायनिक ऊर्जा में। ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 79 पे आ जाए। 79 करा है निम्नलिखित में कौन सा रोग मच्छरों के द्वारा वाहित नहीं होता? तो इसका सही उत्तर है टाइफाइड। चलिए क्वेश्चन नंबर 80 पे आ जाए। लाइफ डिवाइन नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता है अरविंद घोष। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 80 पे आ जाए, 81 पे आ जाए कि जब कोई व्यक्ति ध्रुवीय क्षेत्रों से भूमध्य रेखा की ओर आता है तब क्या होता है? तो इसका सही उत्तर है पादपों और पशुओं की विभिन्नता हमें देखने को मिलती है। क्वेश्चन नंबर 82 पे आ जाए। अंग्रेजों की पटना फैक्ट्री का प्रधान जॉब चार्नॉक कब बना था? 82। तो ये बने थे सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में। ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 83 पे आ जाए। सूची एक और सूची सेकंड को सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूटों से सही उत्तर भरना है।
तो इसका हो जाएगा इलेक्ट्रॉन सिफलोग्राफ का हो जाएगा मस्तिष्क रोगों का निदानकारी यंत्र है। उसके बाद इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ का हो जाएगा हृदय से संबंधित होता है कार्डियोग्राफ, हृदय रोगों का निदानकारी यंत्र। उसके बाद स्फिग्मोमैनोमीटर का है रक्तचाप मापन नापना, और स्टेथोस्कोप का है हृदय की धड़कन। यहाँ से क्वेश्चन आपको एग्जाम में प्रीवियस ईयर में पूछ चुका है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 84 पे आ जाए, आर्य लोग भारत में कहाँ से आए थे? 84, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दक्षिण पूर्व एशिया से। क्वेश्चन नंबर 85 पे आ जाए, भारत के राष्ट्रपति द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं किया जा, जाता है? 85, तो इनमें एक कार्य जो है राज्यसभा को विघटित करना। क्वेश्चन नंबर 86 पे आ जाए, क्रायोजेनिक इंजनों का प्रयोग निम्नलिखित में से किसमें होता है? 86, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रॉकेट प्रौद्योगिकी में। क्वेश्चन नंबर 87 पे आ जाए, बिहार में डच, हॉलैंड या नीदरलैंड का जो निवासी था, फैक्ट्री अपना कहाँ स्थापित किया था? 87 पे, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 1632 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 88 पे आ जाए, प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या था? देखिए पंचवर्षीय योजना से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, इसलिए पंचवर्षीय योजना क्रमबद्ध इसको याद कर ले। 88, तो इसका सही उत्तर है सिंचाई एवं विद्युत परियोजनाओं सहित कृषि का विकास। चलिए क्वेश्चन नंबर 89 पे आ जाए, द्रव्यों में पृष्ठ तनाव का कारण क्या है? द्रव्यों में पृष्ठ तनाव का क्या कारण है? 89, इसका सही उत्तर है अणुओं के मध्य ससंज ससंजन बल, कोहेसिव फोर्स। क्वेश्चन नंबर 90 पे आ जाए, निम्नलिखित में से किसने दो विभिन्न क्षेत्रों में विज्ञान विज्ञान का नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया है? ऑप्शन देखें और उत्तर करें। 90, तो इसे मिला है मैडम क्यूरी को। ऑप्शन नंबर सी इसमें सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 91 पे आ जाए, असहयोग आंदोलन के दौरान प्रिंस ऑफ वेल्स की पटना यात्रा कब हुई थी? 91, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 22 से 23 दिसंबर 1921 को। क्वेश्चन नंबर 92 पे आ जाए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की कृष्ण सॉरी रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की है? 92 तो ये किया गया है स्वामी विवेकानंद के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 93 पे आ जाए, लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन कब शुरू किया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसे पीछे भी प्रीवियस ईयर में पूछ चुका है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 1905। देखिए कभी कभी ऑप्शन में 1906 भी हमें देखने को मिल जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 94 पे आ जाए कि जनता पार्टी के शासन काल के दौरान भारत के राष्ट्रपति कौन थे? 94 तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नीलम संजीव रेड्डी। क्वेश्चन नंबर 95 पे आ जाए, पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह है। 95 तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चंद्रमा। क्वेश्चन नंबर 96 देखें, निम्नलिखित में कौन सी आदर्श गैस आइडियल गैस नहीं है? 96 तो ये सिलिकॉन, ऑप्शन सी इसमें सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 97 पे आ जाए, जैव विविधता के साथ साथ मनुष्य के परंपरागत जीवन के संरक्षण के लिए सबसे महत्वपूर्ण रणनीति निम्नलिखित में से किस एक की स्थापना करने में निहित है? 97 दो ऑप्शन यहाँ है और दो ऑप्शन यहाँ, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जीवमंडल नीचे रिजर्व। क्वेश्चन नंबर 98 पे आ जाए, बिहार कैमी सेवक दल की स्थापना कब हुई थी? 98 तो ये स्थापना हुआ था 27 दिसंबर उन्नीस सौ इक्कीस को। किसान समाचार के संस्थापक कौन थे? 99 पे किसान समाचार के संस्थापक कौन थे? तो ये थे स्वामी विद्यानंद, ऑप्शन डी इसमें सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 100 पे आ जाए, क्वेश्चन नंबर 100 का है, निम्नलिखित में से कौन सा एक ओजोन का अवक्षय करने वाले पदार्थों के प्रयोग पर नियंत्रण करने और उन्हें चरणबद्ध रूप से प्रयोग बढ़ा करने के मुद्दे से संबंधित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 101 पर आ जाए, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने किया था? क्वेश्चन प्रीवियस में पूछ चुका है।
तो ये किया गया था जे जे थॉम्सन के द्वारा। क्वेश्चन नंबर आ जाए 102 पे, कौन सा प्रत्यक्ष कर नहीं है? इसमें से कौन कर है जो प्रत्यक्ष कर नहीं है? नाइन वन हंड्रेड टू। तो इसका सही उत्तर आ जाएगा उत्पाद कर। चलिए क्वेश्चन नंबर 103 पे आ जाए कि एक रुपए के सिक्के से अधिक के नोटों पर निर्गमन कौन करता है? 103। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रिजर्व बैंक के गवर्नर। क्वेश्चन नंबर 104 पे आ जाए कि चक्रवात में हवा किस तरफ से आती है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बाहर की ओर से। देखिए कभी-कभी आवाज़ में प्रॉब्लम हो सकता है या आपको कहीं क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो या देखने में प्रॉब्लम हो तो आप कोशिश करना कि थोड़ा रोक के वीडियो को देख लेना क्वेश्चन। भारत में सर्वाधिक सोने के सिक्के 105 नंबर किस वंश के शासकों ने जारी किए थे? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और वीवीआई भी है, पूछ सकता है। मेडाइवल हिस्ट्री 105, इसका सही उत्तर हो जाएगा गुप्त। ओ सॉरी, प्राचीन भारत का क्वेश्चन था गुप्त। निम्नलिखित में कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? इनमें से कौन है जो मौलिक अधिकार नहीं है? तो इसका सही उत्तर होना चाहिए बी, 106 का बी, समान कार्य के लिए समान वेतन। क्वेश्चन नंबर 107 पे आ जाए, स्लेट, हीरा और संगमरमर कौन सी चट्टान का उदाहरण है? 107, तो इस रूपांतरित चट्टान का ये उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर 108 पे आ जाए, नमकीन जल में उगने वाले पौधे को क्या कहा जाता है? ये भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछ चुका है। तो इसे जाना जाता है हेलोफाइटा के नाम से। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कब की गई थी? ये भी वीवीआई क्वेश्चन है इस साल का, 109। तो ये किया गया था सतीश चंद्रनाथ सान्याल के द्वारा। क्वेश्चन नंबर आ जाए 110 पे, कायाकल्प पुरस्कार की शुरुआत किस क्षेत्र में की गई है? 110, तो ये किया गया है स्वास्थ्य के क्षेत्र में। क्वेश्चन नंबर आ जाए 111 पर, पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, यह सबसे पहले किसने प्रतिपादित किया था? कॉपरनिकस के द्वारा किया गया था। 111 का ए ऑप्शन सही है। एंटीसोल है 112।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 113 पे आ जाए, सोनार अधिकता अधिकांशतः प्रयोग में लाया जाता है। सोनार का उपयोग किया जाता है नौचालकों के द्वारा, नौ संचालकों के द्वारा। ऑप्शन सी इसमें सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आ जाए 114 पे। कोई भी क्वेश्चन में आपको लगता है कि क्वेश्चन गलत है या आंसर गलत दिया जा रहा है तो उस, उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 114 का है कि जीवों के निम्नलिखित प्रकारों पर विचार कीजिए कि कौन सा जीव परागकणकारी है। 114, तो इसमें एक से अधिक आंसर सही है, इसीलिए इसका उत्तर हो जाएगा ई। देखिए स्कूल के वजह से यहाँ प्रॉब्लम कभी-कभी हो जाता है, बच्चे का आवाज़ आ जाता है वीडियो में, ठीक है, स्कूल चल रहा है बगल में। क्वेश्चन कह रहा है प्रतिचक्रवात इसीलिए कहलाते हैं क्योंकि 115, इसका सही उत्तर हो जाएगा वे चक्रवात के विपरीत दिशा में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 116 पे आ जाए कि भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? 116, तो प्रीवियस ईयर में पूछा है और इसका सही उत्तर हो जाएगा सच्चिदानंद सिन्हा। चलिए क्वेश्चन नंबर 117 करा है किसी वस्तु का संवेग किस पर निर्भर करता है? तो ये निर्भर करता है द्रव्यमान और वेग दोनों पर। क्वेश्चन नंबर 118 देखें कि अमोनिया अमोनियम क्लोराइड की जलीय विलयन की प्रकृति होगी, तो ये होगा अम्लीय, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 119 पे आ जाए, बात्या भट्टी का प्रयोग होता है निम्नलिखित के लिए। 119, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अपचयन, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 120 देखिए, ये बिजली के चमकने पर कौन सी गैस उत्पन्न होती है? ऑप्शन यहाँ है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B NO2। Question number 121 करा बानर सेना और मंजरी सेना निम्न में से किससे संबंधित है? 121, तो ये संबंधित है भारत छोड़ो आंदोलन से। पनीर किसका उदाहरण है? 122 जेल का। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में देखने को नहीं मिलता है, फिर भी पता नहीं क्यों सेट में सेट किया जाता है इस टाइप का क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर एक सौ तेईस कह रहा है कि बिहार का पहला हिंदी समाचार पत्र था। एक सौ तेईस पे आ जाए, एक सौ तेईस का उत्तर करें तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बिहार बंधु। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस पे आ जाए, दक्षिण ध्रुवी ध्रुव का अक्षांश कितना है? एक सौ चौबीस का उत्तर करें तो इसका सही उत्तर हो जाएगा नाइन्टी डिग्री। क्वेश्चन नंबर एक सौ पच्चीस पे आ जाए कि भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी के नाम से जाना जाता है, मुख्यालय कहाँ है? बैंक में इस टाइप का प्रश्न आपको देखने को मिलता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सिडबी का, उसका सही उत्तर हो जाएगा मुंबई। लेकिन फिर भी इस पर डॉट है, आप कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर जरूर लिखें। क्वेश्चन नंबर एक सौ छब्बीस से देखें, यहाँ से मैथ का क्वेश्चन है। साढ़े बारह परसेंट को किस भिन्न के रूप में लिखा जा सकता है? भिन्न के रूप में जब इसे व्यक्त करेंगे तो इसका सही उत्तर हो जाएगा one by eight. Question number एक सौ सत्ताईस पे देखें कि किसी वस्तु किसी वस्तु के मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि करने पर तथा दस परसेंट की हानि होने पर लाभ होगा, लाभ क्या होगा? वस्तु के मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि करने पर तथा दस परसेंट की हानि होने पर लाभ क्या होगा? एक सौ सत्ताईस, इसका सही उत्तर है बी। सॉल्व करेंगे तो सुरेश ने गाय अठारह सौ रुपये में बेचा, उसे बीस परसेंट का लाभ हुआ, तो बताइए कि सुरेश ने गाय का को कितना में खरीदा था? इसका सही उत्तर हो जाएगा एक का वैल्यू जो पंद्रह के बराबर है तो सौ का वैल्यू जो है पंद्रह सौ के बराबर हो, सही उत्तर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी नाइन पे आ जाए कि पंद्रह लड़कों का औसत भार इतना छप्पन किलोग्राम है तो बारह लड़कियों का औसत भार पैंतालीस किलोग्राम है, सभी लड़के लड़कियों का औसत भार क्या होगा? सॉल्व कर लेना, सॉल्व करके इस क्वेश्चन का आंसर आपको मिलेगा इक्यावन किलोग्राम। कोई वस्तु पंद्रह परसेंट लाभ के बदले यदि बीस परसेंट हानि पर बेच दे तो सात सौ सत्तर रुपया कम प्राप्त होता है, तो बताइए कि दुकानदार ने उस वस्तु का कितना में खरीदा था वस्तु को। यानी कि कह रहा है कि बेचना चाहिए था एक तो एक सौ पंद्रह में और बेच दिया कितना में, अस्सी में, और इसके इसके दरमियान दुकानदार को पैंतीस का नुकसान हो गया, सात सौ सत्तर के बराबर है। सॉल्व करके देखना, इस प्रश्न का उत्तर आपको बता देते हैं कि इसका उत्तर होना चाहिए बी। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतीस पे आ जाए। एक छात्र परीक्षा में पच्चीस परसेंट अंक प्राप्त करता है और पंद्रह अंक से फेल कर जाता है, जबकि उसका उत्तीर्णांक बीस परसेंट है, तो उसका पूर्णांक कितना होगा? एक सौ इकतीस। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बी, दो सौ। चलिए क्वेश्चन नंबर एक सौ बत्तीस देख लीजिए। एक बगीचे में सेब के पेड़ों की संख्या आम के पेड़ों की संख्या क्रमशः पाँच अनुपात छः के अनुपात में, यदि पेड़ों की कुल संख्या एक सौ इक्कीस है, यानी कि ग्यारह का वैल्यू एक सौ इक्कीस है तो एक का वैल्यू ग्यारह के बराबर हो जाएगा। तो बगीचे में सेब कितना, तो सेब तो सेब का संख्या पाँच है तो ग्यारह पच्चीस पचपन, ऑप्शन बी इसका सही होना चाहिए, एक सौ बत्तीस का बी। चलिए क्वेश्चन नंबर कह रहा है एक सौ तैंतीस। देखिए मैथ का क्वेश्चन जब हम सॉल्व करेंगे या वीडियो में बताने का प्रयत्न करेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा बन जाएगा, और लंबा हो जाता है तो स्टूडेंट को देखना पसंद नहीं आता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ तैंतीस पर आ जाए। एक नाविक धारा की दिशा में बाईस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से व धारा के विपरीत सोलह किलोमीटर प्रति घंटे की गति से नाव चला सकता है, तो धारा की गति क्या होगा ये ज्ञात करना है। इसको आप सॉल्व करोगे तो ये इसका आंसर हो जाएगा तीन किलोमीटर प्रति घंटा। क्वेश्चन नंबर आगे देखें एक सौ चौंतीस, किसी वस्तु के निर्माण करने में सामग्री, श्रम और उपरिव्यय तीन अनुपात चार अनुपात एक के अनुपात में विभाजित होता है। यदि सामग्री की लागत बाईस पॉइंट पाँच जीरो रुपया है तो उस वस्तु की लागत क्या होगा। तो क्वेश्चन को जब आप सॉल्व करोगे तो आपको इसका सही उत्तर मिलेगा ये साठ रुपया। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतीस पे आ जाए कि एक दुकानदार ने अपना सामान पचहत्तर रुपये में बेचा, यदि उसने लाभ का प्रतिशत सामान के लागत के बराबर हो तो लागत मूल्य क्या होगा। एक सौ पैंतीस को सॉल्व करोगे तो आपको ये उसका उत्तर आएगा पचास रुपया। क्वेश्चन नंबर एक सौ छत्तीस पे आ जाए। भाई परेशान मत होना, जो स्टूडेंट है, छोटे छोटे बच्चे हैं, उसका आवाज़ वीडियो में कभी। एक सौ छत्तीस का क्या निम्नलिखित में से किस राजा ने पाटलिपुत्र बसाया था? एक सौ छत्तीस, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डी, उद्दीन।
एक सौ सैंतीस को रहा कि मगध के शासक अजातशत्रु ने किसके आक्रमणों के प्रतिरोध में गंगा और सोन के संगम पर अवस्थित पाटलिपुत्र को सुरक्षित तथा किलों को सुसज्जित किया, जो आगे चलकर पाटलिपुत्र नगर बना। एक सौ सैंतीस का उत्तर हो जाएगा सी, वैशाली के ब्रिजियों के। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीस पे आ जाए, बिहार स्पेशल। बिहार के प्रथम बालिका विद्यालय की स्थापना किसने की थी? एक सौ अड़तीस, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा श्रीमती अघोर कामिनी देवी। बिहार में एक सौ उनचालीस, बिहार में प्रथम बालिका विद्यालय की स्थापना कब हुई थी? एक सौ उनचालीस, तो ये किया गया था अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। पुरानी जलोढ़ मिट्टी एक सौ चालीस, पुरानी जलोढ़ मिट्टी बिहार के किस जिले में पाई जाती है? इसका सही उत्तर हो जाएगा एक से अधिक, तो ऑप्शन नंबर ई इसका सही। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतालीस करा, बिहार के उत्तरी गंगा के मैदान में निम्नलिखित में कौन सी मिट्टी नहीं पाई जाती है? एक सौ इकतालीस, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बलधर मिट्टी। क्वेश्चन नंबर एक सौ बयालीस देखें कि बिहार में लेटेराइट मिट्टी किस भाग में पाई जाती है? एक सौ बयालीस, तो ये पाया जाता है छोटा नागपुर पठार के उत्तरी भाग में। और क्वेश्चन नंबर एक सौ तैंतालीस देखें, बिहार के किस भाग में अपोड, जलोढ़ के बदला अपोड लिखा हुआ है? जलोढ़ मिट्टी की प्रधानता है। एक सौ तैंतालीस, तो ये है क्वेश्चन, इसका सही उत्तर है गंगा के उत्तरी मैदान। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवालीस पे आ जाए, राज्य के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के अवकाश ग्रहण की आयु क्या है? एक सौ चौवालीस, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सिक्सटी टू ईयर। प्रेजेंट भी आप गूगल के सहायता से एक बार देख लेना। एक सौ पैंतालीस पे आ जाए, राज्य का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा महाधिवक्ता। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 145 का ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 146 का राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? तो ये नियुक्ति किया जाता है राज्यपाल के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 147 पे आ जाए, निम्नलिखित में कौन सा औद्योगिक अस्वस्थ का तत्कालीन संकेत नहीं है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा श्रमिक अशांति। क्वेश्चन नंबर 148 पे आ जाए कि हमारे संविधान में न्यायिक समीक्षा की धारणा किस देश के संविधान से ली गई है? 148, तो ये लिया गया है यूएसए के संविधान से। क्वेश्चन नंबर आ जाए, 17वीं लोकसभा में प्रोटेम स्पीकर के रूप में राष्ट्रपति द्वारा किसे नियुक्त किया गया था? देखिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बन सकता है यहाँ क्वेश्चन। तो ये नियुक्त किया था डॉक्टर वीरेंद्र कुमार को। क्वेश्चन नंबर लास्ट है आज का, गया शहर किस नदी के किनारे बसा हुआ स्थित है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा फाल्गु नदी। देखिए हमने इस वीडियो में 75 से लेके 150 तक के प्रश्नों का डिस्कस किया। इससे पीछे के वीडियो जो है उसमें 1 से लेके 75 तक के प्रश्नों का डिस्कशन किया गया है। दोनों वीडियो का लिंक दोनों वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और इससे पीछे जो भी डिस्कस किया गया है सेट प्रैक्टिस का, उसका भी लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, मिलते हैं एक नए वीडियो के नए सेट प्रैक्टिस के साथ। जय हिंद, जय भारत।